सब्सक्राइब करें GST प्लाटफॉर्म यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें GST और इंकम टेक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स जी एस्टी प्लाटफॉर्म के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है जो है वो प्रोवाइड करती गई है अब देख पारें स्क्रीन पे GSTR 9C आउफ्लाइन उटिलिटी वर्जन 2.0 जो है वो अबेलेबल करवाया गया है जिसके अंदर Financial Year 2021 Taxpayer can use this tool to prepare the self-certified GSTR 9C reconciliation statement GST audit जो है अब टेख पेर इस यूटिलिटी को यूज करते हुए खुझ से प्रिपेर कर सकता है आपको सबसे पहले इसे डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद इसका जो Excel फाइल है वो आप ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से वर्जन 2.0 जो है यूटिलिटी आपके सामने ओपन हो जाएगी इस यूटिलिटी को समझने से पहले आपको ये समझना जरूरी है कि GSTR 9 और 9C 2021 में धरना किसे किसे है अगर आप देख पाएंगे यहाँ पे तो हमने अपनी जून महिने की टैक्स मैगजीन में टैबिलर फर्म में ये बता रखा है आप लोगों को कि GSTR 9 और 9C जो है किस तरीके से भरी जाएगी अगर आपने अभी तक टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं डिसकाउंटेट प्राइस पे अभी आपको टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन जो है वो अवेलेबल करवाया जा रहा है अगर आप चाहते हैं सब्सक्रिप्शन लेना तो दिये गए नंबर्स पे कॉल करके वाट्सैप करके आप डीटेल्स ले सकते हैं अगर आप देखेंगे तो 2 करोड तक अगर आपका टर्नोवर है GSTR 9 जो है भरने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी और GSTR 9C भी आपको नहीं भरना है अगर 2 करोड से 5 करोड की बीच में आपका टर्नोवर है तो GSTR 9 तो मैंडेटरी है लेकिन 9C भरने की जरूरत नहीं है चीज यह है कि GSTR 9C जो है वो 5 करोड से उपर वालों के लिए फाइल होगा अब इस नई यूटिलिटी को यूज कैसे करना है सबसे पहले आपको ये चेक करना होगा कि यहाँ पर जो financial year दिया गया है इस financial year के selection के basis पे GSTR 9C की utility की features जो है न वो change हो जाएंगी अगर आप financial year 17, 18, 18 19 और 19, 20 select करेंगे तो इस तीन साल के लिए GSTR 9C का जो certification है वो chartered accountant या cost accountant को करना था तो इसलिए अगर आप यहाँ पर 19, 20 select करेंगे तो table number part B और part B का second option यानि कि जो income tax के अंदर auditor audit करता है या फिर otherwise कोई दूसरा accountant या chartered accountant audit कर रहा है तो accordingly certification जो है वो audit के case में professionals के द्वारा दिया गया है लेकिन आप अगर अब इसे select करते हैं financial year 2021 तो अब आप देखेंगे यहाँ पर part 5 के बाद जो certification वाला option था उसे disable कर दिया गया है तो सबसे important चीज़ यह है कि financial year 2021 के अंदर certification जो है अब taxpayer को और tax assessi को खुद से कर लेना है अगर आपको मैं दिखाऊं तो financial year 2020 select करेंगे तो यहाँ पर आपको एक option मिलता है is the person making reconciliation statement in 9C is the same person who has conducted the audit यानि कि income tax audit जिसने करा है वही CA GSTR 9C भी भरता है तो आपको यहाँ पर yes or no करना होता था लेकिन 2021 जैसे ही आप select करेंगे चुकि यहाँ पर अब self certification की बात आ गई तो वो option यहाँ से disable कर दिया गया है इसी के साथ साथ जो part 5 है इसके अंदर additional liability due to non reconciliation जो है उसका option दिया गया है पहले यहाँ पर auditors recommendation की बात जो है वो करी जाती अब यहाँ पर आपको others का exception दिया गया है जिसके अंदर आप अपने हिसाब से कोई भी data जो है वो feed कर सकते हैं और इसके अंदर आपको कोई भी dhc लगाने की भी जरूरत जो है वो नहीं पड़ेगी जैसे की cs के case में करना पड़ता था chartered accountant को अपना dhc लगाते हुए सारी details को validate करने के बाद ही json file जो वो generator होती है तो यह काफी important update जो है gstr9 और 9c के अंदर निकल के आया है जिसके लिए आपको अब 2021 के लिए तयारी करने है चलिए इस वीडियो को यही end करते हैं आशा करते हैं कि आपको यह point of clear हो गया होगा कि gstr9c जो है self certification वाला कैसे file किया जाएगा अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स टाइम किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया गया रेट ट्रोर का सब्सक्राइब टेम प्रेस कर लीजे ताथ को जो बेल आइकन है से प्रेस कर लीजेगा ताथ कि वीडियो की notifications आप तब regularly पहुंशती रहें thank you and have a nice day